Hello students, today I am here to explain to you the chapter 17, time, time का मतलब क्या होता है पिटा, time का मतलब होता है समय, ठीक है, तो आज हम इसी की पार हैं पढ़ने बाले हो, so open page number 132 of your maths book, chapter number 17, time, day and night, day and night का मतलब रात और दिन The period for which the sun rises is called a day, वो time, वो समय जब sun rises यानी सूरज निकल रहा होता है, उसको हम क्या बोलते है, morning, sorry उसको हम क्या बोलते है, day, जब सूरज निकल रहा होता है उसको हम क्या बोलते है, day, day का मतलब दिन The period for which the sun sets is called night और वो समय जब सूरज धूप रहा होता है जब सूरज जब ब्लूप चुका होता है उसको क्या बोलते है नाइट जब सूरज दूप चुका होता है उसको बोलते है नाइट यानि दिन So days are bright and sunny तो दिन जो होते है उसको कैसे होते है धूप जिसमे बनी धूप होती है चमक्दार और रौश्नी वाले और नाइट्स किसी होती है अंधिरी और डल का मतलब मतलब जब रॉष्णी जा चुकिए पार्ट्स अटर डे दिन के भाग फर्स्ट है में दे सन राइज़ इस मॉर्निग जब सूरज उग जाता है तब इसको हम क्या बहुते हैं मॉर्निग फिर सेकेंड वें तो सन इस ओवर तो सूरज बहुत मिद वें जाया जाया जाये तब Gum जब सूरज किरणे जो सूरज की रोश्णी है वह चा शाने नगुली ॥ैज़रे लग जाया बिएद कंशिछ उनने तब सूरज की किरणine यानि गायक होने लग जाय है, ठीक है? तो उसको क्या बोलते हैं? Evening, यानि जब सूरज बिलकुल डूप चुका होता है रात की तरफ नूँ आगे पढ़ रहे होते हैं जाए शाम हो जाती है, तब उसको हम बोलते हैं? Evening When the sun set, it is called night और जब सूरज जूप जाता है, तब उसको हम क्या बोलते हैं? Night The interval between noon and evening is called afternoon वो समय, उस बीच का समय जब नून यानि दोपैर और evening यानि शाम नून और evening के बीच का समय, शाम और दोपैर के बीच के समय को हम क्या बोलते हैं? Afternoon ठीक है जब सूरज सेर के निकल के तोड़ा इस तरह आ जाते हैं, तब उसको हम बोलते हैं, आफ्टर में जब छुट्टी होते हैं, आपके स्कूल के सब टीचर्स को अपने प्रेंट्स को गुड़ आफ्टरों को बोलते हुए जा रहे होते हो ना, वही Measuring time, time को measure कैसे करते हैं, यानि, समय को मापते कैसे हैं Look at the given figure L ranks भी गह होते हैं देखिए या हुद के विर्ण ने थे भी सुआ हैं अच्छे मेरा है निया थे टो देखिए या किया रजा बनाई है या मेरा थे खुआ है या थे गिवन फिगर इस फिर गिवन थे. यह क्या है, जोले बराएंज को हम क्या बोलते है? सब्सक्राइब आया आपका सासुन शक्षण करे को गडी है किया बनाएंज को आपका सब्सक्राइब शवर मतता है डायल, there are 12 numbers, 1,2,3,4,5,6,7,8,9,12, on the face of the clock, जो clock का face होता है न, उसका चहरा, उसके चहरे में पूरे 12 numbers होते हैं, क्योंकि हमारे, कितने hours होते हैं total, 12 hours होते हैं, यादी 12 गंटे, a clock has two hands, clock की कितने hands होते हैं, वीटा, two hands, एक होते है, hour hand और एक होते है, minute hand, जो hour hand होते हैं, मतलब पहर का गंटे का बताता है, कि इस time कौन सा, मतलब, time हो रहा है, कितना बज रहा है, आपे अभी जाज़े 3 o clock हो रहा है, है न, और जो minute hand है, मतलब मिनिट्स के बारे में बताता ह है, the shorter hand is called the hour hand, shorter का मतलब जो छोटा हाथ होता है, है न, जो छोटी होती है, आपको हम सोई भी बोल जाकते हैं, घड़ी की समी, तो जो छोटी होती है, उसको बोलते है, hour hand, यानि shorter hand को हम क्या होते है, hour hand, और जो long होती है, उसको हम क्या बोलते है, minute hand, यानि जो लपी होती है, तो इस कौन क्या होते है? Minute hand इतो clock शुन आपकता Our hand is at 3 and the minute hand is the 12 तो इस यह जो clock दे रही clock है इस पर Our hand 3 की तरफ है और जब minute hand है वो 12 की तरफ है तो Our hand हमें यह बताता है कि क्या time दोरा है तो इस time क्या time 4 है? 3 a clock We say that the time is called 3 o'clock or 3 Is time क्या दोरा है 3 o'clock? 3 o'clock In the Sean, in the clock shown here The Our hand is at 7 and the minute hand is at 12 तो यह जो Our hand है Sorry इसको तो 3 o'clock बोल चकते है इसको 3 o'clock बोल चकते है 3 o'clock बोल चकते है अब देखो अब इस वाली clock में कितना नाइप हो गया? क्योंकि हमारा जो शॉर्डर है यानि हमारा आर हमेंड हो 7 की तरफ हो गया तो कितने मज़गे? 7 यानि अब क्या time हो रहा है? 7 o'clock क्या time हो रहा है? 7 o'clock 7 o'clock इस तरीके से हमारा जो time वाला चाप्तर ही हो गया है प्राइब देख सब्सक्तर है 9 o'clock 10 o'clock 10 o'clock 10 o'clock 9 o'clock 10 o'clock